आज हम मुर्गी पालकों के लिए वैक्सीनेशन शेड्यूल की जानकारी देने जा रहे हैं, जो हमारे बैकयार्ड पोल्ट्री में बहुत ही उपयोगी है। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रत्येक वर्ष इस जाड़े के मौसम में हमारे दूरस्थ क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में मुर्गियों में एक महामारी फैलती है, जिसके चलते हमारी अधिकतर जो हमारे बैकयार्ड सिस्टम की मुर्गियां हैं उनकी मृत्यु हो जाती है। और जैसा कि अभी वर्तमान में भी ये बीमारी फैली हुई है और जगह-जगह लोगों में ये भ्रांति है या कहीं-कहीं पर कुछ पॉजिटिव केसेस भी पाए गए हैं कि bird flu फैल गया है। हालांकि जहां इसके लक्षण पाए गए हैं या जो जहां पॉजिटिव सैंपल्स पाए गए हैं वहां तो ठीक है, लेकिन वैसे भी प्रत्येक वर्ष जाड़े के मौसम में हमारे बैकयार्ड पोल्ट्री में रानीखेत नामक बीमारी का आउटब्रेक होता है, जिसके चलते हमारे मुर्गी पालकों को, खास करके बैकयार्ड मुर्गी पालकों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। और इवन जो लोग कि हमारे छोटे-छोटे दरबों में मुर्गी पालन करते हैं, ग्रामीण महिलाएं हैं, हमारे ग्रामीण जो उद्यमी हैं, छोटे-छोटे उद्यमी हैं, जिनके पास 25, 50, 100 की संख्या में देसी मुर्गियां होती हैं, उसमें मृत्यु दर काफ़ी अधिक होती है। और ऐसा भी पाया गया है कि जिनके पास 25-30 मुर्गियां हैं उसमें 15 से 20-25 मुर्गियां मर जाती हैं, 2-4 ही बच पाती हैं। और जो बचती हैं वो इस बीमारी की कैरियर होती हैं और फिर वो अगले साल इस बीमारी को फैलाने में सहायक सिद्ध होती हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि हम लोग टीकाकरण, जो मुर्गियों में बीमारी, किसी भी बीमारी से बचाव के लिए अत्यंत ही आवश्यक है, खासकर मुर्गी पालन के व्यवसाय में। और जहाँ तक जो बैकयार्ड सिस्टम की मुर्गी पालन है, इसमें तो टीकाकरण और भी आवश्यक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा संख्या में लोग नहीं रखते हैं, थोड़ी-थोड़ी संख्या में रखते हैं। और जो टीका उपलब्ध है वो 100 डोज में, 200 डोज में के संख्या में आता है, जिसके चलते वो लोग इस जानकारी के अभाव में इसको खरीद के करवा भी नहीं पाते हैं। तो ज़रूरत है कि इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें और इसको समय के साथ हम लोग टीकाकरण करें। तो इसके लिए जो ज़रूरी है कि अंडा से बच्चा निकलता है, उस समय पहले सप्ताह में हम लोग जो चूजा होता है उसके आँख या नाक में रानीखेत का एफ वन स्ट्रेन या पहला टीका उसके आँख या नाक में एक एक बूंद डालते हैं। और फिर जब दूसरा तीसरा सप्ताह के बीच में हम गम्बोरो या इन्फेक्शियस बर्सल डिजीज़ का टीका डालते हैं, वो ड्रिंकिंग वाटर में, पानी पीने के पानी में इंक के साथ डाल दिया जाता है, जिससे कि वो मुर्गियां या चूजे स्वयं उसका पानी पी के और इस प्रकार का इस टीकाकरण से वो टीकाकृत हो जाते हैं। तीसरा टीका जब वो 25-26 दिन का होता है, उस समय हम लोग लसोटा स्ट्रेन का टीका देते हैं, जो रानीखेत का ही स्ट्रेन है, जिसका कि हम लोग ड्रिंकिंग वाटर में मिलाकर पानी पीने के लिए देते हैं। और उसके बाद फिर हम लोग पाँचवां से छठा सप्ताह में फाउल पॉक्स का टीका जो कि चमड़े में दिया जाता है या पंख में दिया जाता है, वो हम लोग इंजेक्शन के द्वारा देते हैं। और फिर इसके बाद आठवां से सप्ताह से दसवां सप्ताह जब उसका वजन आधा किलो से ऊपर हो जाए, तब हम लोग रानी खेत का दूसरा टीका लगाते हैं, जिसका कि पॉइंट फाइव एम एल उसके मांस में या जांघ के मसल में उसको हम लोग टीका सुई के द्वारा देते हैं। ये अगर पाँच छः टीके हमारे मुर्गी पालक भाई लगवा लेते हैं तो निश्चित रूप से जो पक्षियों में, खासकर मुर्गियों में, जो हमारे बैकयार्ड मुर्गियों में जो बीमारियां होती हैं, उसमें से अधिकांश बीमारियों से वो मुक्त हो जाएंगे। खास करके रानीखेत से बचाव बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि रानीखेत ही ऐसी बीमारी है जो मुर्गियों में काफ़ी ज़्यादा उसमें मोर्टेलिटी होती है। इसके अतिरिक्त भी कई बीमारियां हैं जिन जिसमें पक्षियों की मृत्यु होती है, लेकिन बैकयार्ड सिस्टम में जो मुर्गियां रहती हैं उसमें इम्यूनिटी ज़्यादा होती है, वो खुल के चरती हैं, जिसके चलते उनके शरीर में पोषक तत्व जो उनको चाहिए नेचर से वो ले लेती हैं, जिसके चलते उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अन्य मुर्गियों की अपेक्षा ज़्यादा होती है। साथ ही साथ आजकल जो हाइब्रिड मुर्गियों का पालन चल रहा है, जिसमें हमारा बनराजा नस्ल की मुर्गियां भी हैं, जो जिसका पालन बहुत ज़ोर शोर से हो रहा है और ये काफ़ी प्रॉफिटेबल हैं। खास करके सरकार की जो मंशा है कि हमारे पशुपालकों के, हमारे मुर्गी पालकों की आय दुगनी हो, उसमें ये मुर्गियां केवल ब्रीड रिप्लेसमेंट से, अगर आप जो देसी नस्ल की मुर्गियां पालते हैं उनके जगह पर अगर हम बनराजा नस्ल की मुर्गियों को बैकयार्ड सिस्टम में पालन करते हैं, तो जहां हमारी देसी मुर्गियां साठ सत्तर अंडे प्रत्येक वर्ष देती हैं, ये मुर्गियां हमारी डेढ़ सौ से ऊपर अंडे देती हैं प्रत्येक वर्ष। साथ ही साथ इनका वजन मुर्गियों का दो किलो से ऊपर और मुर्गे का वजन तीन से चार किलोग्राम के बीच आसानी से होता है, जिस समय कि हमारे देसी मुर्गियों का वजन एक किलो और मुर्गे का वजन एक से डेढ़ किलो ही हो पाता है। तो अगर हम एक इस ब्रीड को अपने देसी नस्ल से अगर रिप्लेस करते हैं तो हमारी इनकम जो दुगनी इनकम, सरकार की जो पॉलिसी है कि हमारे मुर्गी पालकों की आमदनी भी दुगनी हो, उसमें ये काफ़ी सहायक सिद्ध होगा। और ये देखा भी जा रहा है कि इस क्षेत्र में खास करके भागलपुर, खगड़िया, सहरसा, पूर्णिया, इस क्षेत्र में इसका प्रचलन काफ़ी तेज़ी से फैला है और लोग इससे काफ़ी आमदनी प्राप्त कर रहे हैं। तो टीकाकरण आवश्यक है और ख़ास करके रानीखेत का टीका तो अवश्य ही करवाएं, फाउल पॉक्स का टीका और इन्फेक्शियस बर्सल डिजीज जिसे गम्बोरो भी कहते हैं उसका टीका। ये चार पांच टीके अगर हमारे मुर्गी पालक भाई अपने प्रक्षेत्र की मुर्गियों को लगा देते हैं तो निश्चित रूप से उनके मुर्गियों में जो खासकर जाड़े के मौसम में मृत्यु होती है रानीखेत से, उससे वे बच सकते हैं।